मैं याद दिला दूँ चौथी क्लास में आपने पढ़ा था भाज तथा अभाज संख्या अपवर्तक और समापवर्त ठीक है या फिर आप इसे गुड़ज भी बोल सकते हैं समापवर्त को अपवर्तक को आप विभाजक भी बोल सकते हैं या गुड़नखंड भी बोल सकते है अपवर्थक को इंगलिस में फैक्टर बोलते हैं और ये जो भीभाजक वाला है या अपवर्थ है इसे मल्टीपल कहते हैं तीसरी क्लास में आपने पढ़ा था अब्यास प्रस्ण ठीक है क्लास नंबर दो में आपने पढ़ा था बोर्ड मास का नियम चर अचर संख्याएं और सजातिय बिजातिय पद पहली क्लास में साथियों हमने सिलेबर्श डिसकस किया था इसके साथ में LCMHCF पढ़ाया था ठीक है समझ रहे हैं बाबु भाई है सभी तो ये पूरा सारी क्लास का हिसाब है जो आज तक चली है और पाचवी क्लास में आज क्या पढ़ेंगे पता है का पढ़बा हो राजा बतावा न बिभाजेता नियम पढ़ोगे आज डिविजबिल्टी रूल डिविजबिल्टी रूल अध्याए बन है ये आगे सब ही चले हाँ कमेंट सब क्या रहे है करन गुप्ता नीला म्यादो आरती राय सिरोमनी और अफ्रीन सचिन सेन सचिन आज कल बला फेमस हैं सीमा के लिए का बात है आये हो का सब लोग देख रहे हो सीमा सीमा परकर के इंडिया आ रही यह सब पढ़ाई के लिए अरख नहीं आ रहे हैं कुछ और के लिए लेकिन याद रखना एक चीज मेरा अपना बिचार है उस शीमा के बारे में जो शी मार्ण के आई है कि जो अपने चार बच्चों के साथ अपने पुराने हस्बरेन की नहीं हूई जिसके साथ उसके चार बच्चे हुए जो अपने देश की नहीं हुई मोसाचिन की कभी नहीं होने वाली यह मेरा प्रस्णल अनुभो रहा है चलिए कलास में बढ़ते हैं फिलहाल यह जानकारी जरूरी थी ट्रेंडिंग में है दोका विभाजिता नियम दिविजबिल्टी रूल बाई टू चलिए इसको लिखिए बनिया है चले नहीं आपकी वेज़िती नहीं कर रहा हूं मिस्टर सचिन वह आपके नाम से मुझे वह सचिन यादा आ गया चूसा गट्टा जैसे देखो इधर जोका विभाजिता नियम इसको इंग्लिस में बोलते हैं दिविजबिल्टी रूल बाई टू इसकी पहचान क्या होती है आइसी संख्या हैं जिसके अंति मांक आइसी संख्या हैं जिसके अंति मांक यानि लास्ट डिजिट जो है वो जीरो दो चार छे वा आठ होंगे वो दो से कम्पलिडली डिवाइड होंगे समझ गए ना याद रखना इनको पेपर में आएंगे इनसे संबंदित कुछ न कुछ चीज़ें ठीक हैं तो ऐसी संख्या हैं जिनका लास्ट डिजिट जीरो दो चार से आठ होता है वो क्या होते हैं दो से विभाजित होंगी जैसे उदाहरन माली जिये चार आठ पांच साथ दो नो जीरो ये दो से कम्पलिडली डिवाइड है की नहीं बोलो हां या नहीं बोलो बैया है या नहीं बी वाला बताओ बी वाला दो से कम्पलिडली डिवाइड है या नहीं अच्छा तो सी वाला बतावाओ बैया चलाओ सी वाला है या नहीं दीरेश कुमार बिट्टू पासवान तान्यनाज पप्पू रितू ये सारी संख्या है टू से कम्पलिडली डिवाइड हैं उसके पीछे रीजन है कि इनका लाइड डिजिट जीरो है इनका फोर है इनका छे है एक चीज़ और सीख लो एक तीर फे दो निफाना ये सभी संख्याएं भी है क्योंकि इनका लाइड डिजिट जीरो दो चार छे आठ अगर इनमें से कुछ भी आता है तो ऐसी संख्या को संख्या भी का जाता है चलें आगे सभी समझ गया एकदम बढ़िया से तो चलो लगे हाथ बता दो एक अगर इसमें A सही है तो आप 1A लिखोगे कमेंट में और D सही है तो 1D ये तरीका जल्दी करें अनुसका निसाथ कमेंट आ रहा है प्राची यादो नीलम यादो सब का रहा है आजसी संक्या जिसका लाष्ट कर डिजिट 02468 में से कुछ भी होगा वो 2 से विभाजित है सवाल कह रहा है कि 2 से विभाज नहीं है नहीं है जनाब वो निकालना है C वाला सही है बटा तो 1 में C सही है 3 से पूर्था विभाजित है बता कौन 3 से पूर्था विभाजित है 3, 5, 9, 1, 2, 9 इन में से कौन है बताओ अभी नहीं बताया नियम न रुको नियम बताते हैं चलो उसने जो मांगा एक सितारा तो मैंने जमी पे चांद उतारा सुने होगे नहीं इसको और चांद उतारने के बाद फिर क्या हुआ उसके आगे कहां नहीं बाद में तीन का भी भाजिता नियम डिबिजबिल्टी रूल बाई थरी डिबिजबिल्टी रूल बाई थरी देखिए ये क्या होता है आसी संख्या जीन के आंकों का योग लिखो जीन के आंकों का योग तीन से पूरता भी भाजित हो वाद तीन से पूरता भी भाजित होगी सम्जा भाईया छापा ए आज इंटरनेट बड़ा गंदा चल रहा है का का कह रहे हो इंटरनेट बड़ा गंदा चल रहा है का हो सही आरे क्वाल्टी की नहीं गड़बडात नहीं रहा है नहीं तो मैं कनेक्ट करूँ और कुछ थोड़ा रुकना इंटरनेट में डारेक्ट डाटा केबल कनेक्ट कर लेता हूं इसमें वाइफाइस हो सकता है थोड़ा गड़बड जा रहा हो अब मैंने डेटा केबल से नेट कनेक्ट कर दिया है चलो और डेटा केबल बीच में भी आ गई लग रहा है अबे यार अट जाना तूरे दादा जांक तेरा जांक तेरा आएए उदारन समझते हैं जैसे ये संख्या मैंने लिखा 9, 8, 7, 5 क्या ये तीन से विभाजित है 9, 8, 17, 17, 17, 17, 24, 24, 25, 29 क्या 29, 3 से विभाजित है क्या 29, 3 से completely divide है नो नहीं तो अगर ये 29, 3 से विभाजित नहीं है तो हम कह सकते हैं पूरे डंके की चोपे की 98, 75 जो है ये भी 3 से पूरता विभाजित नहीं होगी चाहे तो करके देख रो तुम्हें यकीन नहीं है तो करके देखो 98, 75 को 3 से भाग करो देखो 3 तरीका 9 3 दूना 6 2 बचे का 27, 3 नमा 27, 5 बच जाएगा, अटक जाएगा इसी में बीवाला ले लो क्या ये तीन से पूरता विभाजित है हाँ है, देखो साथ में से जोड़ो कितना आएगा जोड़ के बताओ भाईया बंदना कुमारी बताओ कितना आएगा अभी ये नए नए उतार ली है न इसली है साथ पांच बारा दुछ चवदा, एक पंदरा तीन अठारा अठारा तीन से कमपलिडली डिवाइड है सबसे पहला जवाब आया है रितू का अगर अठारा तीन से डिवाइड है तो इसका मदला भी संख्या जो फलानी वाली ये भी डिवाइड होगी देख लो तीन से भाग करो तीन दून अच्छा बचा एक होईगा पंदरा तीन पचे पंदरा उसके बाद दुछ नों में एक बार में जाएगा जीरो बढ़ेगा तीन सते काई इस तीन एकम तीन कितना होईगा यारी तो पचीफ जार होईगा भईया तब का दिक्कत चाच्चा यह 75,213 है तो यह पचीफ जार तो होईगा सही है ठीक है तो सबही समझ गये तीन का विभाजता नियम चलो एक आदू ठीक कूश्चान ले लो फिर सिकेंड में अगर सी साहिए तो टू सी लिखेंगे अगर ए साहिए तो टू ए और डी साहिए तो टू डी बताओ कौन साहिए जल्दी करो कौन साहिए बोलो स्वेता आरती पाल प्राची नितीस गोल्डी सिंग कह रहा कि तीन से पुरुता विभाजित है भाई यह जोड़ के देखो सबको मुझे लग रहा भी वाला सही है कौन से सही है भी वाला न देखो छे पांच ग्यारा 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 नो बीस पांच पची तीन अठाइज दूए 30 थीस आएगा इनको जोड़ो पांच शाए पांच पंदरा पांच बीस चाहुवष है इसमें तीन से भी वाजिस संग्या कौन से है शिर्फ तीस वाली है तो तीन दो में बीस आई है दो में पीस है ये नाट बीबी बीबी मत बोलो रात का टाइम होई से भी डराओना होता है समझ गए तो ये जो 14 जुलाई तक अफर था जिन बच्चों का पेमेंट फसा था या कोई प्रॉब्लम थी वो इसे अभी इन्रोल कर सकते हैं पिस तारीक तक ठीक है जिनका पेमेंट पेंडिंग था या किसी वज़ा से पेमेंट कैंसल हुआ था दूसरी इसमें आपका एक नया बैच आ रहा है इसमें जिनका जुआइन नहीं होता है जिसका नाम है सावन बैच वो जा करके अगर इस वाले बैच में अप्लीकेशन में पेमेंट कर देंगे तो उनको सावन बैच में एटोमेटिक इन्रोल कर दिया जाएगा ठीक है जो ब कि पर पर कुछ भी कहना था बोलो कि कोई नंबर तीन चार नहीं लिखो है हुआ है अ हुआ है अ हुआ है है अ है है अधा डिवीजबिल्टी रूल भाई फॉर चलो बताओ कोई बात कर रहा है मैं उन्हें तुरंट ब्लक कर रहा हूं चलो बताओं रोहित कभी-कभी दर्फन देते हैं कभी-कभी नहीं आते क्या बात है भई नबंदी कर रहे हो नचलूए कर रहे हो क्या बात है हमारे यहां रिकार्ड में तापका बंदे चल रहा है आइसी संख्या जिनका अंद फे इकाई वा दहाई से बनी संख्या चार फे पूरता बिभाजित होती है वे संख्याए चार फे पूरता बिभाजित होंगी ठीक है ऐसे है ना अब धीरेस को अब चुपए से धीरेस से बलक किया जाएगा वैसे इसमें आपके दिया भी नहीं चार से भी बाज़ता नहीं है फिलाहाल चलो देखो भाई आओ आओ समझते हैं इनको अटाय दो काये को दिख रहे हैं रास्ते में अटो चलो निकलो बागो अब रोकना तु काय को दिख रहा है वैज़त कवेज़त कर रहा है सही हड़ गये ना देखे जैसा यह संख्या लिखा तीन चार पान जीरो छे चार इसमें लाश्ट से इकाई और दहाई यानि यह जो लाश्ट की दो संख्या है उनको पकड़ो उनफे जो संख्या बनती है अगर वो चार से completely डिवाइड है अर्थात इसमें 64 ऐसा है तो आप कह सक्टे होगी यह पूरी संख्या 3,55,064 भी तीन से विभाजित होगी और यह अगर चार से विभाजित नहीं होती है दो अंक जो लाश्ट का है तो पूरी संख्या भी चार से डिवाइड नहीं होगी पसी यह कांसेप्ट है यह बी वाला चार से विभाजित है या नहीं बताओं यह से आनों क्या कह रहा हूं बी वाला चार से विभाजित है या नहीं बात करने वाले धीरे से बुलाख हो जाते हैं बीना दवाज किये पढ़ाई ध्यान दो कोई बुलाख नहीं होगा बकता ही करोगे तो फिर गए आएसी संख्या जिनका लाष्ट का दो डिजिट से मिला करके बनने वाली संख्या चार से विभाजित है जैसे इसमें लाष्ट ओजी डिजिट 54 चाववन चाववन क्या है चार से विभाजित है बोलो है न तो पूरी संख्या भी चार से विभाजित होगी चल भाई बताओ आप सन देखा कुशन बाद में देखा पर देखा इसमें बताना कौन चार से विभाजित नहीं है अब है आठेस का है शुरू करता है इडियाट बताओ कौन कौन चार से विभाजित नहीं है कौन कौन चार से विभाजित नहीं है अनुच बताओ कौन से यह प्रियागुप्ता वार्तिका प्राची दिरेश देखो ऐसी संख्या जिसका लास्ट का दो अंक मिला करके जो संख्या बन रही वो चार से डिवाजित ना हो जैसे इसमें लास्ट का दो अंक से 96 बंदा है एमा भईया 69 बंदा है बब्बू एमा 17 बंदा है एमा 94 बंदा है चार से डिवाजित 94 भी नहीं है चांस डिबाइड 17 भी नहीं है और 18 भी नहीं है पहल का वाला है तो यानि हम कह सकते हैं बी फी वाट डी साहिए परमिला यादो परंजल ठाकूर गोल्डी सिंग चला चापा चापा हो भाईया तो सबाई चार का विवाजता नियम सिख गया लेकिया पांच का विवाजता नियम दिविज बिल्टी रूल बाई फाइफ थोड़ा मेना हाथ से पढ़ाना चाहिए न अच्छे न दीजे आते पांच का विवाजता नियम आसी संख्याएं जिनके अंति मंक जीरो वाज पांच आएं वाज वाज जीरो वाज पांच ने जीरो या पांच पांच से पूर्टा विवाजित होंगी ठीक है जैसे पांच नो साथ दो एक एक साथ क्या ये पांच से विवाजित है क्या ये पांच से पूर्टा विवाजित है क्या सी वाला पांच से पूर्टा विवाजित है एक एक उमार पाल कहाता है हमाँ नाम नाहीं लेता है कहा हो राजा बच्चा चच्चा अगर तो आज नाम ले ले तो तू अम्मर हो या वका ये कुछ और हो जे जुगार लग जे तो आका उन्हों अलग से अरे कुछ अच्छा काम करा तो अच्छे भास हम नाम लिए जाए अंसर तो बताऊता है ना एक को बार तो कहा करी तो आनाम लेके आईसी स्थांक्या जिनकी अंतिमांक 0 या 5 आते हो पांच से पूर्टा विवाजित होती है तो बिकन से ये भी पांच से विवाजित है और ये भी है बट ये नहीं है ठीक है बी और सी वाला है तो सभी सी गए एक से ले करके दो से ले करके पांच तक का विवाजिता नियम किसी को कौनो डाउट नहीं चला देखा चे का भी भाजिता नियम डिविज बिल्टी रूल बाई 6 सही लिखा हूँ इस पे लिंका में हमें लागता है कुछ गलता है का डिविज बिल्टी साही है स्पेलिंग का हो आगे बढ़े साही है या है लगभंग मुरादें पूरी हो रहे हैं सब की पूरी हो रही ना कि दिविज बिल्टी रूल बाई 6 क्या होता है यह चलो बताओ कोई भी निमन बताओ आइसी संख्या जो दो और तीन दोनों से पूरता विभाजित हो ना तो यह संख्या पहले तो दो से विभाजित होगी क्योंकि इसका लास्ट का डिजित चार है तो यह दो से विभाजित होगी पीन से विभाजिता नियम चेक करेंगे इनका योगफल अठारा है तो आठारा तीन से दिवाइड होती है तो आप कह सकते हो कि यह संख्या तीन से भी कमप्रिलिल्टरी डिवाइड है तो इनके लड़के बच्चे जिस दिसा में जा रहे हैं तो फिर इनके गर्जियन भी उसी दिसा में गया होंगे समझ रहे हो यह कमेंट वाले जो लोग यहां कमेंट में बसे हैं ध्यान दें कि ये जो बाबा और बेबी बन के बात कर रहे हैं एक तुम्हारी मा के सिवा कोई तुम्हें प्यार नहीं कर सकता ना करता है अभी करनाटक की घरनटी बड़े दिल धाला देने वाली ऐसी माताओं को मैं सभी को प्रडाम करता हूँ उसमें एक माता जी ने क्या किया पता है तुम्हें सोच भी नहीं सकते हो उनकी एक बीटिया पढ़ती थी बीटक की थर्ड एयर छात्रा थी जहां तक मुझे पता ऐसे कुछ था ना एक लड़का पढ़ता था जो आईटी आई में सिकेंड एयर का इस्टूडेंट था और वो सरकारी आफिस में किसी कार्यालाय में लगबग 10,000 की नवकरी पर काम करती थी उनकी एज लगबग 45 साल थी उनने सुना था कि किसी की मर जाने पर उनके घरवालों को मुआपजा मिलता है और इसलिए उन्होंने सरकारी बस के आगे कूद करके सुसाइड कर लिया कि मेरे कुछ होने वाला है टाइम बेस्ट ना करिए अनुभा मैं ले चुका हूँ तुम भी सीख लो चलो अगे चले बीवाले में देखो इसमें बताओ क्या ये छे से डिवाइड है हाँ या नहीं बोलो क्या ये छे से डिवाइड है या नहीं अरे तुम लोग इस जमाने देश समाज से नहीं सीखते हो क्या लोग महर्या ने पढ़ा लिखा करके स्टियम बनाया हूँ उनकी नहीं हुई तुम्हें क्या लगता है कि तुम 249 का रिचार्ज करा दो कि तुम्हारी हो जाएगी हां बताओ मत परिसान रहो ये बात दोनों पर लागू होती है अपने आपको काम्याब बनाओ एक चीज ये भी सचाई है पता है पढ़ाई तो होती रहती है कुछ चीज़ें जरूरी भी है लाइफ में किसी को भी उपर उठाओगे अगर न और अगर साथ में तुम भी नहीं उठे न तो साथ छुड़ जाएगा सिंपल सा लॉजिक है अगर मैं इस बोतल को उपर उठाता हूं और मैं सीध्या नहीं उठ पा रहा हूं इतना उपर उठा दिया को उसके उपर मैं खुद नहीं जा पा रहा हूं तो मेरा हाथ नीचे रहा गया मैं इसके बराबर नहीं जा पाए तो बीच में कोई और आ जा था यसा कुछ है ना तो नहीं गई उन्हें छोड़ गए और इधर वाले केस में तो वह जैसे कता ऐसे रहा गए फोर्स ग्रेट के इंपलाई ही रहा गए इसले चली गई समझ रहे हो तो किसी को आगे बढ़ाना बुरी बात नहीं है लेकिन कभी अपने से आगे मत बढ़ाना और अगर अपने से आगे बढ़ा दिये तो पर गढ़ बढ़ पहले देखिए यह दो से विभाजित है पूर्दा है ना देखो यह समझो पहले चोड़ो सब तीन से डिवाइड है या नहीं 9,8,17,17,7,24,17,24,24,25,26,35,31,36,37 कितना होगा 37 यह तीन से completely डिवाइड नहीं है अगर तीन से डिवाइड नहीं है तो यह 6 से भी डिवाइड नहीं होगी क्या होगी ये 6 से भी डिवाइड नहीं होगी लेख लो फट से आगे बढ़ें कोई दिक्कत नहीं किसी को नहीं तो 6 का भी बाज़ता नहीं हम समझ गए अच्छा एक और बताओ द्यान से देखना बताना C वाला क्या ये C वाला तीन से completely divide है हाँ नहीं बताओ या से अनो अन्जनी हाँ कमेंट आ रहा है वर्तिका जल्दी कर भाई या बताओना जल्दी जल्दी क्या ये तीन से divide है क्या ये दो से divide है और क्या ये छे से divide है यास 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 पहला condition आओ चलो ये दो से divide है क्योंकि इसका last का digit दो है आइसी संक्या जिसका last का digit जीरो दो चार से आठ होता दो से divide होती है पहला condition पास दूसरी condition इनके यो अंको का योगफल अगर तीन से divide है तो तीन से भी divide होंगी 9, 5, 14, 3, 17, 2, 19, 21, 25, 25, 27 27, 23 से completely divisible है तो ये पूरी नंबर भी तीन से divisible होगी और जब ये दो और तीन दोनों से divide है तो डंके के चुप पह कह सकते हो तुम की 6 से भी ये divide होंगी क्योंकि दूइ गुड़ा 3 बराबर 6 होते भाईया divide means completely divide होना ठीक है इसके आगे है 7 का विभाज़ता नियम मैं बताऊंगा नहीं यहाँ पर इसका कोई मतलब नी थोड़ा लंबा है वो उसको सीखने अच्छा है तुम ऐसे कर लेना ठीक है लिखो 8 का विभाज़ता नियम डीबिजबिल्टी रूल बाई 8 चलो यह क्या होता है आठ का विभाज़ता नियम बताइए डीबिजबिल्टी रूल बाई 8 चल भई आओ ऐसी संख्या है जिनके ऐसी संख्या है जिनके इकाई दहाई वा संख्या इकाई दहाई वा संख्या से बनी संख्याओं संख्या बनी संख्या ठीक है आठ से पूरता विभाज़ित है पूरता विभाज़ित है वा पूरी संख्या भी आठ से पूरता विभाज़ित होगी सभी को सही दिख रहा है ना बढ़िया जैसे समझो देखिए आपे मैं बना रहा हूं समझें क्या ये आठ से डिवाज़ित है इसको चेक करने के लिए इन तीनों अंकों को निकालोगे तो नो पांच नो क्या आठ से डिवाज़ित होगी नहीं कभी नहीं अगर ये आठ से डिवाज़ित नहीं होगी जो ये बन रहा इन तीनों से तो ये पूरी संख्या भी आर्ट से डिवाइड नहीं होगी, ठीक है, ये तरीका है, क्या ये आर्ट से डिवाइड होगी, या स्यानो, लाइट के तीनेंग निकाला भाईया, नौसो अनफट क्या आर्ट से डिवाइड है, बिल्कुल है पक्का है, अगर नौसो अनफट आर्ट से डिवाइड है, तो ये पूरी बढ़ की संख्या भी आर्ट से डिवाइड होगी, अरी तू समझ में आ रहा है, महिमा जादो, अंजनी, नेहा, प्रिया, गोल्डी, सुभम, किसी को कोई तकलीफ, कोई दुख दर्द, अरे मतलब इस कलास में बाकी तुम्हारे जिंदगी में वैसे भी सब दर्दी दर्द है, चलें आगे, जिंदगी में किसी भी परकार के दुख दर्द और टेंसन और डिप्रेसन का एक मत्र कारण है रिष्टा, रिलेशन, वो किसी परकार का भी किसी से भी हो सकता है, चै कोई इंसान से, किसी वस्तु से या किसी और भी चीज़ से, तो ये आठ से कम्प्लेटली डिवाइड है, अब बताए, क्या ये संख्या आठ से डिवाइड है, अगर इसे हम सवाल नंबर, लिख लो, इसे ज़िए, इसे हैं, मन मैंने करेगा यार रही से, एक मिनट रुको, फिर वही जाके कुछ बननेगा, चलो, इसके लाष्ट के तीन अंग मिलाओ, चलो, छेसो चालिस है, क्या छेसो चालिस आठ से डिवाइड है, अगर हाँ, तो आप बहुत ही प्यार से कह सकते हो, कि ये पूरी मुटकी संख्या भी, आठ से डिवाइड होगी, अन्य था ऐफा नहीं है, तो फिर नहीं होगी, कर जाएंगे भाईया, होंगे, आठ ठाई, चौन साथ, आठ ठाई, चौन साथ, और जीरो, असी आएगा, तो यू कैन से, ये पूरी संख्या आठ से डिवाइड है, ठीक है, प्रिशी के समझ में आ रहा है, प्रियांसी आ रहा है समझ में, तो ये आठ का डिवीजबिल्टी रूल हो गया, और नौ की बात कर लेते हैं, चलो, नौ का विभाजता नियम, ये यही तीन का हिस्सा है, लिख लो, ये लिखो लिखो लिखो, डिवीजबिल्टी रूल भाई थ्री, फिरी नाइन, नाइन, आइसे संख्या हैं, जिनके अंकों का योगफल नौ से कम्प्लिटली डिवाइड होगा, वो पूरती संख्या नौ से डिवाइड होगी, समझ गए, वही जो तीन वाला नियम है, सेम नौ वाला है, सेम टू सेम, सेम टू सेम, ऐसी संख्या जिनकी, क्या, अंकों का योगफल, नौ से डिवाइड होगा, वो पूरी संख्या भी नौ से डिवाइड होगी, बस यही, आगला दस में आजाओ, सबसे आसान है यह, थोड़ा रुक जाता हूँ, अब मैं, रुकना सीख लिया हूँ, वरना मैं नौन इस्टाप बोलता था, डिविज बिल्टी रोब लाइट एन, इतना आफान ही है, इतना आफान दुनिया में कुछ है यह नहीं है, किसी की चुंगली करना भी उदना आसान नहीं, आएसी संख्या जिसका आंती मंक जीरो होगा, सिर्फ वही और वही दस से कंप्रिलिर्टी डिवाइड होगी, जिसका आंती मंक सुनने होगा बस, तुम लोगों गाना सुना ही पड़ रहा था काभी, यह माईक का कमाले गाना नहीं सुनता यह, सिर्फ मेरी अबाद सुनता है, और बताओ केसी को कुछ कहना है, वहाँ से रहा था ना, बकताई ना करो वरना निकाल दिये जाओगे यहां से, तो यह हो गया, ग्यारा का भी भाज़ता नियम काफी लंबा चोड़ा है, इसका कोई मतलब है नहीं, आपके सिलेबस के अगार्डिंग केवल यहीं तक था, ठीक है, इसके आगे अभ्यास से परस्ण और चीजें पढ़ेंगे हम कल, क्योंकि अब आज इससे ज़्यादा सही नहीं है, ज़्यादा हो जाएगा हजम नहीं होगा, ठीक है, तो अच्छा जी अब हम चलते हैं,